Hello guys, good morning to all of you. आज का हमारा टॉपिक है ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज़। देखो, कोई भी लॉ हो, जब तक उसमें Penalty अटैच ना हो वो लॉ पूरा नहीं होता। क्योंकि देखो, अगर मान लो आपको रूल्स बता दिए गए हैं लेकिन उन रूल्स को तोड़ने के ऊपर आपके ऊपर कोई भी पनिशमेंट नहीं लगाई जा रही, आपको कुछ नहीं कहा जा रहा, तो आप क्यों फॉलो करोगे ऐसे रूल्स को? यानी कोई भी पर्सन तभी रूल्स को हम कह सकते हैं कि वो फॉलो करेगा जब उसको, अगर वो फॉलो नहीं करता है तो उसके ऊपर कोई ना कोई पनिशमेंट, कोई ना कोई Penalty लगाई जाती है। अगर लॉ को पूरा करने ना करने पर कोई Penalty ना लगाई जाए, वो तो ऐसा ही हो गया कि मान लो आप जंगल में गए हो, शेर आपके सामने है बट उस शेर के पास दांत नहीं है, तो आप उससे क्यों डरोगे? तो कोई भी लॉ क्यों ना हो, अगर आप उसको पूरा करवाना चाहते हो तो वहाँ पर आपको Penalty एंड पनिशमेंट की ज़रूरत ज़रूर पड़ती है। ठीक उसी तरीके से जो हमारा GST का लॉ है वहाँ पर भी ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज़ बताई गई हैं कि कोई भी पर्सन क्या है, GST Act में जो प्रोविजंस लिखे हुए हैं या फिर जो GST के रूल्स बने हुए हैं, रूल्स अलग होते हैं, एक्ट अलग होता है, तो जो रूल्स बने हुए हैं, जो एक्ट में लिखा हुआ है, उसके अगेंस्ट अगर कोई भी पर्सन जाएगा, यानी इन प्रो, इनके, इनमें लिखे प्रोविजंस को कोई भी तोड़ेगा, कोई भी ऑफेंस करेगा, कोई भी गलती करेगा, तो उसके ऊपर क्या दी जाएगी, उसे Penalty लगाई जाएगी, उसे पनिशमेंट दी जाएगी, ताकि क्या है वो इस पनिशमेंट या Penalty के डर से उस काम को ना करे, लॉ को ना तोड़े। मतलब क्या हुआ, ऑफेंसेस और पेनल्टीज़ वो प्रोविजंस हैं, वो पनिशमेंट्स हैं जो एक पर्सन के ऊपर लगाई जाती हैं जब भी क्या करता है वो कोई ऑफेंस करता है, कोई भी ऐसा काम करता है जो कि क्या है, एक्ट के अगेंस्ट है। अब जो हमने डिस्कशन किया उससे हमें ऑफेंस का मतलब पता चला कि ऑफेंस क्या है। ऑफेंस को आप सिंपल वर्ड्स में कह सकते हो इलीगल एक्ट, एक ऐसा एक्ट जो लीगल नहीं है, जो लॉ के अकॉर्डिंग नहीं है। यानी ऑफेंस एक ऐसी टर्म है जो यूज़ की जाती है फॉर ब्रीच ऑफ लॉ, कि कोई भी पर्सन क्या करेगा, GST Act या GST रूल्स के अगेंस्ट कोई काम करेगा, उसके प्रोविजंस को तोड़ेगा, तो माना जाएगा जो उसने काम किया है वो इलीगल है, उसने लॉ को वायलेट किया है। और ऐसे किसी भी पर्सन के ऊपर, देखो कोई भी पर्सन लॉ तोड़ेगा तो उसके ऊपर क्या स्टार्ट होगी, प्रोसीडिंग स्टार्ट होगी कि उसने गलती की है, उसके ऊपर कोई प्रोसीजर स्टार्ट होगा और उस प्रोसीजर यानी कह लो कार्रवाई होगी उसके ऊपर, और उस कार्रवाई का रिजल्ट क्या होगा, या तो उसने लॉ तोड़ा है तो उसे कोई पनिशमेंट दी जाएगी या तो उसके ऊपर कोई Penalty लगाई जाएगी।
Penalty और पनिशमेंट में फ़र्क होता है। Penalty आपकी मोनेटरी होती है कि आप उसके ऊपर फ़ाइन वगैरह लगा रहे हो या उसके सामान को जब्त कर रहे हो कि जब तक वो पेमेंट नहीं करेगा या तो वो क्या करे, उसका सामान अपने पास रख लोगे या तो फिर वो क्या, उसको ऑप्शन दे दिया जाता है कि आप इतने पैसे पे कर दो और अपने सामान को ले जाओ। जबकि पनिशमेंट क्या होती है, पनिशमेंट एक Criminal Liability है जहाँ पर आपको इम्प्रिजनमेंट और फ़ाइन दोनों ही लगाए आपके ऊपर जा सकते हैं। ये थी हमारी बेसिक टर्म। अब हम बात करते हैं कि कौन-कौन सी Liability पनिशमेंट आपकी लगाई जाती है अंडर GST law. तो देखो, जो GST के अंदर Liability है, पनिशमेंट है, वो मेनली दो टाइप की होती है। जो ये लायबिलिटीज़ हैं वो सिमुल्टेनियस एंड कंकरेंट हैं, यानी दोनों भी आपके ऊपर लगाई जा सकती हैं। फर्स्ट है आपकी Civil Liability एंड दूसरी है हमारी Criminal Liability। Civil Liability का मतलब है कि जो क्या है आपके GST में स्टैचुरी ऑब्लिगेशन बनते थे, जो आपकी ड्यूटीज़ बनती थी, अगर क्या है आपने उन स्टैचुरी ऑब्लिगेशन को पूरा नहीं किया, लॉ में जो ऑब्लिगेशन आपके थे वो पूरा नहीं किया, तो उस केस में जो डिपार्टमेंट अथॉरिटी होंगी, यानी जो GST की डिपार्टमेंट अथॉरिटीज़ हैं, वो आपके ऊपर क्या कर सकती हैं, Civil Liability, Civil Penalty लगा सकती हैं। और जो Civil Penalty होगी उसके अंदर क्या-क्या आएगा कि या तो आपके ऊपर Penalty लगाई जाएगी in the form of money, कि आपके ऊपर डायरेक्ट फ़ाइन लगा दिया जाएगा, या फिर आपके सामान को जब्त कर लिया जाएगा, कॉन्फिस्केट कर लिया जाएगा, कॉन्फिस्केशन ऑफ गुड्स। जब कॉन्फिकेशन, कॉन्सिफ कॉन्फिस्केट किया जाता है गुड्स को, तो कई बार एक ऑप्शन भी दे दिया जाता है आपको कि क्या है, आपके सामान को हमने जब्त कर लिया है, अपने पास रख लिया है, अगर आप अपने इस सामान को वापस लेना चाहते हैं तो एक सर्टेन अमाउंट जो भी अथॉरिटी ने डिसाइड की थी आप उसे पे करो और अपने सामान को ले जाओ। यानी Civil Liability जब आप अपने स्टैचुरी ऑब्लिगेशंस को पूरा नहीं करोगे तो डिपार्टमेंट अथॉरिटी के पास राइट होगा कि वो आपके पास money plus confiscation of goods आपके सामान का कर सकती है। सेकेंड Liability है हमारी Criminal Liability। Criminal Liability arise होती है जब आप कोई ऐसा Offence करते हो जो क्रिमिनल नेचर का है, यानी आपके ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग चल रही है, आपने बहुत ही GST law के अगेंस्ट ऐसा काम किया है जो क्रिमिनल नेचर का है, तब आपके ऊपर Criminal Liability अराइज होती है। और जो Criminal Liability होती है वो डिपार्टमेंट अथॉरिटीज़ नहीं लगा सकती, उनको लगाने का राइट आपके सिर्फ क्रिमिनल कोर्ट के पास होता है।
यहाँ पर एक पर्सन के ऊपर इम्प्रिजनमेंट भी हो सकती है उसे, यानी क्रिमिनल कोर्ट में अगर उसके खिलाफ केस चल गया, प्रोसीडिंग हो गई, तो उस केस में उसे जेल भी हो सकती है, प्लस फाइन भी लगाया जा सकता है। यहाँ पर हम किसी कोर्ट में नहीं गए, जो डिपार्टमेंट अथॉरिटी है उसी ने आपके देखा आपने अपने ड्यूटी को पूरा नहीं किया है तो उसने डायरेक्ट आपके सामान को जब्त करके आपसे पैसा मांग लिया या फिर आपके ऊपर डायरेक्ट मनी के रूप में Penalty लगा दी। जबकि Criminal Liability में क्रिमिनल कोर्ट में प्रोसीडिंग होगी और केस के रिजल्ट के तौर पर चाहे तो आपको जेल हो सकती है या फिर आपके ऊपर फ़ाइन इम्पोज हो सकता है। तो मेनली ये दो टाइप की Liability हैं जो आपकी GST law के अंदर लगाई जाती हैं। अब हम वन बाय वन बात करेंगे किस पर्टिकुलर ऑफेंस के करने से क्या Penalty अराइज होती है। अभी हमने बात की थी Penalty का मतलब क्या होगा कि अगर क्या है आप स्टैचुरी ऑब्लिगेशंस को कंप्लीट नहीं कर पाते तो आपके ऊपर मॉनेटरी फॉर्म में यानी फिस्कल फॉर्म में आपके ऊपर क्या लगाई जाती है, Penalty लगाई जाती है। जो Penalty है वो क्या होगी, ऑलवेज या तो डायरेक्ट फ़ाइन के रूप में होगी या तो फिर आपके सामान को कॉन्फिस्केट कर लिया जाएगा, जिसके बदले में आपके पास ऑप्शन होगा कि अगर आप एक सर्टेन अमाउंट की पेमेंट कर देते हो तो आप अपने सामान को वापस ले जा सकते हो। और ये फाइन्स हमेशा कौन लगाती थी, हमारी डिपार्टमेंट अथॉरिटी। तो इस टाइम हम इस Penalty की बात कर रहे हैं। ये Penalty होती है आपकी सिविल Penalty जिसे हम बोलते हैं। तो अब हम बात कर रहे हैं कि किस पर्टिकुलर ऑफेंस को करने से क्या Penalty लगाई जा सकती है। फर्स्ट Penalty है हमारी Penalty under section 73 and 74। Section 73 और 74 में कौन सी Penalty बताई गई है? जब आप करोगे मेजर ऑफेंसेस, यानी major offences in GST law. अगर आप कोई मेजर ऑफेंस करते हो GST law के अंदर तो आपके ऊपर जो Penalty लगाई जाएगी वो अंडर सेक्शन 73 एंड 74 लगाई जाएगी। मेजर ऑफेंस कौन से होंगे कि जब भी कोई पर्सन क्या करेगा, या तो अपने टैक्स की पेमेंट नहीं करेगा यानी GST की पेमेंट नहीं कर रहा, या फिर शॉर्ट पेमेंट ऑफ टैक्सेस कर रहा है, यानी देखो या तो वो नॉन पेमेंट कर रहा है टैक्स की कि वो उसने टैक्स दिया नहीं है, या फिर शॉर्ट पेमेंट ऑफ टैक्स कर रहा है यानी जितना टैक्स बनता था उससे कम दे रहा है, या फिर उसने इम्प्रॉपर यूटिलाइजेशन किया है ITC का, यानी ITC जितना बनता था उससे ज़्यादा ले लिया है, या उसने जिस तरीके से लेना चाहिए था उस तरीके से नहीं लिया है, या फिर उसने रॉन्ग refund ले लिया है टैक्स का, यानी उसका टैक्स का refund लेना बनता नहीं था लेकिन फिर भी उसने इसको ले लिया है, तो माना जाएगा कि उसने क्या किया है, मेजर ऑफेंस किया है। यानी non payment of tax, short payment of tax, improper utilization of ITC and wrong refund of tax से आपको माने जाते हैं कि मैं आपने मेजर ऑफेंस किया है और आपके अगेंस्ट जो Penalty लगती है वो अंडर सेक्शन 73 एंड सेक्शन 74 ऑफ CGST Act लगाई जाती है। और यहाँ पर Penalty क्या होगी वो डिपेंड करेगा कि आपने जो काम किया है वो डेलिबरेटली किया है या गलती से हुआ है, यानी आपकी जो इंटेंशन थी वो फ्रॉड की थी या फिर अदर देन फ्रॉड, यानी आप फ्रॉड नहीं करना चाह रहे थे। तो अगर क्या है, एक प्रॉपर ऑफिसर को लगता है कि एक पर्सन ने जिसने टैक्स पे नहीं किया या कम पे किया है या ITC गलत क्लेम किया है या एरर, गलत तरीके से refund लिया है और उस पर्सन का उस चीज़ के पीछे फ्रॉड का मकसद नहीं था, यानी उसने ऐसा कुछ जानबूझ के नहीं किया, ये काम उससे गलती से हो गया है, तो उस केस में जो उसके ऊपर Penalty लगाई जाएगी वो लगाई जाएगी अंडर सेक्शन 73 सब सेक्शन 9। और वो Penalty क्या होगी, 10% ऑफ टैक्स, यानी जितना टैक्स उसने पे नहीं किया है उसका 10% और 10,000 रुपीज़, दोनों में से जो भी हाई होगा उतनी Penalty उसके ऊपर लगाई जाएगी। यानी अगर उसका जो इंटेंशन है वो फ्रॉड करने की, मिसरिप्रेजेंटेशन करने की नहीं थी, उसका मकसद टैक्स बचाना नहीं था, ये गलती से काम हो गया है, तो उस केस में 10% ऑफ टैक्स या 10,000 दोनों में से जो भी हाई होगा उतनी Penalty उसे पे करनी पड़ेगी। सेकेंड है कि जब उसकी इंटेंशन थी वो फ्रॉड करने की थी, यानी जब प्रॉपर ऑफिसर को लगता है कि उसने टैक्स पे नहीं किया, कम पे किया है या इम्प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ ITC किया है या रॉन्ग refund लिया है और ऐसा उसने जानबूझ के किया है ताकि वो अपने टैक्स को बचा सके, उसे टैक्स कम पे करना पड़े, तो उस केस में जो उसके ऊपर Penalty लगेगी वो अंडर सेक्शन 74 सब सेक्शन 9 लगेगी। और वो Penalty क्या होगी, 100% ऑफ टैक्स, जितना टैक्स उसने बचाया होगा उसका 100% और 10,000 which ever is higher, उतनी Penalty उसके ऊपर लगाई जाएगी। यानी अगर क्या है फ्रॉड की वजह से नहीं किया है, फिर उसकी इंटेंशन गलत नहीं थी, तो 10% ऑफ टैक्स या 10,000 जो भी हाई होगा, और अगर उसकी इंटेंशन फ्रॉड करने की थी तो 100% ऑफ टैक्स या फिर 10,000, दोनों में से जो भी हाई है उतनी Penalty उस पर लगाई जाएगी। सेकेंड है आपकी अंडर सेक्शन 122। जो ये आपका सेक्शन 122 है ये भी फर्दर ऑन 3 पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहले हम बात करते हैं सेक्शन 122 सब सेक्शन 1 की, जो कि है हमारा प्रेस्क्राइब्ड offences under CGST और SGST Act. यानी कुछ प्रेस्क्राइब ऑफेंसेस हैं जिनके केस में जो Penalty है वो एक ही है। पहले हम बात करेंगे कि कौन-कौन से जो ऑफेंसेस हैं वो section 122 sub section 1 के अंदर कंसीडर होते हैं, फिर बात करेंगे कि उनके ऊपर Penalty कितनी लगती है। फर्स्ट ऑफेंस है मेकिंग सप्लाई विदाउट इनवॉइस और फॉल्स इनवॉइस। कि क्या है कि अगर कोई पर्सन जो है सप्लाई के रिगार्डिंग इनवॉइस इशू नहीं करता है या फिर गलत इनवॉइस इशू करता है, गलत बिल बनाता है, तो माना जाएगा उसने ऑफेंस किया है under section 122 sub section 1। Secondly, issue invoice without making supply, यानी उसने कोई सप्लाई नहीं, इन बिल तो बना दिया है, यानी गलत झूठा बिल बनाया है, उसने कोई सप्लाई नहीं की, सिर्फ बिल बना दिया है, तो भी माना जाएगा कि उसने सबसेक्शन 1 के अंदर ऑफेंस किया है। सबसेक्शन 1 से मेरा मतलब हमेशा 122 सबसेक्शन 1 की मैं बात कर रही हूँ। Thirdly, fails to pay, fails to pay या डिपॉजिट टैक्स टू गवर्नमेंट, कि उसने क्या है टैक्स काट तो लिया है, कलेक्ट तो कर लिया है, लेकिन वो जो टैक्स है जिस दिन उसको पे करना चाहिए था कलेक्ट हुआ करके, उस दिन को बीते भी 3 महीने से ज़्यादा हो चुके हैं और उसने अभी तक गवर्नमेंट को वो टैक्स पे नहीं किया है। Fails to deposit to tax, fail to deposit tax to the government. Fourthly, collect tax in contravention of provision, कि उसने क्या किया है एक्ट के अगेंस्ट जाकर क्या किया है, टैक्स को कलेक्ट किया है, यानी जिस टाइम उसे कलेक्ट करना चाहिए था उस टाइम उसने कलेक्ट नहीं किया या किसी भी तरीके से गलत तरीके से कलेक्ट किया है और वो गवर्नमेंट को जमा भी नहीं करवाया है, तो माना जाएगा उसने ऑफेंस किया है अंडर सबसेक्शन 1। इसके साथ साथ fail to deduct the tax, fails to deduct the tax, कि एक पर्सन जो जिसको ज़रूरत थी, जो रिक्वायर था कि वो क्या करे, टीडीएस काटे अंडर सेक्शन 51, यानी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो टीडीएस को काटे और उस अमाउंट को उसे गवर्नमेंट को जमा करवाना था। या तो वो टीडीएस काटता नहीं है या फिर कम काटता है या फिर उस काटे हुए टीडीएस को रिक्वायर्ड टाइम में गवर्नमेंट को सबमिट नहीं करवाता है, तो माना जाएगा ऑफेंस किया है। Sixth, Fails to collect tax, कि एक पर्सन जिसको रिक्वायर था कि वो टीसीएस को कलेक्ट करे, वो क्या करता है, या तो टीसीएस कलेक्ट नहीं करता है या जितना करना चाहिए था उससे कम कलेक्ट करता है या गवर्नमेंट को जमा नहीं करता है, तो माना जाएगा ऑफेंस किया है। Utilise ITC without actual receipt of goods और सर्विसेज। हमने पहले बात की थी कि अगर आपको ITC लेना होता है तो वो पर्टिकुलर सामान आपको रिसीव होना जाना चाहिए, उसी के बाद आप क्या कर सकते हो, उसके रिगार्डिंग ITC ले सकते हो। तो अगर कोई पर्सन क्या है बिना गुड्स और सर्विसेज को रिसीव किए उसके रिगार्डिंग ITC ले रहा है, ले रहा है तो माना जाएगा ऑफेंस कर रहा है। Then फ्रॉडुलेंटली ऑब्टेनिंग refund, कि कोई क्या है refund ले रहा है जो उतना उसका नहीं बनता, फ्रॉड कर रहा है refund लेते हुए, ऑफेंस माना जाएगा। Distributing, distributing ITC in contravention of provision, कि एक इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्-, इनपुट टैक्स डिस्ट्रीब्यूटर जो क्या है, अगर जो एक्ट में प्रोविज़न लिखे हुए हैं उनके अगेंस्ट जाकर, हमने आईएसडी की बात की थी इनपुट टैक्स क्रेडिट में, अगर वो उस प्रोविज़न के अगेंस्ट जाकर क्रेडिट को डिस्ट्रीब्यूट करता है माना जाएगा ऑफेंस कर रहा है। Then producing fake accounts और फर्निशिंग फॉल्स इंफॉर्मेशन, कि एक पर्सन क्या है टैक्स को बचाने के लिए गलत तरी-, गलत अकाउंट्स को प्रेजेंट कर रहा है या जो इन्फॉर्मेशन उसे मांगी गई थी उसको गलत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है डिपार्टमेंट को, तो माना जाएगा वो ऑफेंस कर रहा है under section 122 sub section 1। Then failure to obtain registration, कि एक पर्सन जिसको रजिस्ट्रेशन लेना चाहिए था, यानी उसी को रिक्वायर था कि वो GST में अपने आप को रजिस्टर करवाए लेकिन उसने नहीं करवाया है, तो माना जाएगा ऑफेंस है। Furnishing false information, information with regard to registration, कि अगर क्या है रजिस्ट्रेशन किसी पर्सन ने करवाया है और उसने रजिस्ट्रेशन करवाते हुए गलत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है डिपार्टमेंट को, माना जाएगा ऑफेंस है। टोटल 21 ऑफेंसेस हैं जो आपके इस section 122 sub section 1 में कवर होते हैं। Prevents any officer in discharge of duties, कि कोई ऑफिसर है जो अपनी ड्यूटी को परफॉर्म कर रहा है और आप कोई ऐसा एक्ट करते हो जो उसको उसकी ड्यूटी को ठीक से परफॉर्म करने में रोक रहा है, आप उसको उसकी ड्यूटी नहीं करने दे रहे, ऑफेंस माना जाएगा। Then transporting Taxable goods taxable goods without the cover of document, यानी आप कोई सामान जो है ट्रांसपोर्ट कर रहे हो और उन सामान को ट्रांसपोर्ट करते हुए जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए, आप उन डॉक्यूमेंट्स के बिना उस सामान को भेज रहे हो, आपके पास वो डॉक्यूमेंट नहीं है, ऑफेंस माना जाएगा। सप्रेसेस टर्नओवर, आप अपनी टर्नओवर, अपनी सेल्स को कम दिखाते हो टैक्स को बचाने के लिए, ऑफेंस माना जाएगा। Failing to maintain book of accounts, आपको जो बुक्स बनानी चाहिए थी, जो अकाउंट्स मेंटेन करने चाहिए थे, आप उनको प्रॉपर तरीके से मेंटेन करने में फेल हो रहे हो। Failing to maintain book of accounts, ये भी ऑफेंस माना जाएगा। फर्निशिंग फॉल्स इंफॉर्मेशन और डॉक्यूमेंट ड्यूरिंग प्रोसीडिंग, कि आपके ऊपर कार्रवाई चल रही है और वहाँ पर आपने क्या किया है, कोई फॉल्स इंफॉर्मेशन और डॉक्यूमेंट को प्रेजेंट किया है जी, तो भी माना जाएगा कि आपने क्या किया है, ऑफेंस किया है। आप क्या कर रहे हो, सप्लाई कर रहे हो, ट्रांसपोर्ट कर रहे हो या स्टोर कर रहे हो कोई ऐसी गुड्स जो कि लायबल है कॉन्फिस्केशन के लिए, यानी कोई ऐसी गुड्स है आपके को के पास ऐसा रीज़न है कि आपको ये बात पहले से पता है कि वो पर्टिकुलर सामान जो है जब्त होने वाला है, फिर भी आप किसी पर्सन को उन, उस सामान को सप्लाई करने में, ट्रांसपोर्ट करने में या स्टोर करने में हेल्प कर रहे हो, माना जाएगा आप ऑफेंस कर रहे हो। Using registration number of another, क्या आप क्या कर रहे हो, बिल बनाते हुए किसी और के रजिस्ट्रेशन नंबर का यूज़ कर रहे हो, किसी और के GST नंबर का यूज़ कर रहे हो, ऑफेंस माना जाएगा। टेम्परिंग विद एविडेंस, आप एविडेंस, किसी भी एविडेंस के साथ कोई भी छेड़छाड़ करते हो, वो भी ऑफेंस माना जाएगा। And lastly tampering with goods detained, seized और अटैच्ड, कि कोई भी सामान जो जब्त हुआ है, रखा गया है, सीज हुआ है, या फिर गवर्नमेंट ने उसके साथ अपना अटैच कर लिया, डिपार्टमेंट ने अपनी ना राइट उसके साथ, आप उस सामान के साथ छेड़छाड़ करते हो, वो भी ऑफेंस माना जाएगा।
यानी section 122 sub section 1 क्या कहता है कि आप कोई भी सप्लाई करते हो बिना इनवॉइस के, गलत इनवॉइस बनाते हो या फिर बिना सप्लाई के इनवॉइस बनाते हो, टैक्स को डिडक्ट डिपॉजिट नहीं करवाते हो गवर्नमेंट को, टैक्स को कलेक्ट नहीं करते हो, उसको डिडक्ट नहीं करते हो, ITC गलत तरीके से लेते हो, फ्रॉडुलेंटली refund लेते हो, या फिर इनमें से कोई भी काम जो हमने बात की कि करते हो कि आप रजिस्ट्रेशन नंबर लेते हुए गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हो, अपने टर्नओवर छुपा रहे हो या कुछ भी ऐसा काम कर रहे हो जो यहाँ पर हमने बात की, इन 21 कामों में से कोई भी आपने ऑफेंस किया है तो माना जाएगा कि आपने जो ऑफेंस किया है उसके ऊपर जो Penalty है वो अंडर section 122 sub section 1 लगाई जाएगी। और वो Penalty क्या होगी? वो Penalty होगी दस हज़ार रुपये या फिर जितना अमाउंट उस ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व था कि जितना आपको अपने टैक्स टीडीएस कम काटा, टीसीएस कम कलेक्ट किया, या जिस भी तरीके से आपने क्या किया टैक्स को बचाया है, जितना टैक्स आपके उस ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व था, दोनों में से जो भी हाई होगा उतनी Penalty आपके ऊपर लगाई जाएगी। यानी कि टेन थाउजेंड रुपीज़ या फिर जितना भी टैक्स बचाया है, इवेड किया है, डिडक्ट नहीं किया, कलेक्ट नहीं किया, गवर्नमेंट को पे नहीं किया या फ्रॉडुलेंटली ITC लिया, जितना भी जो भी अमाउंट इन्वॉल्व था वो, या दस हज़ार, दोनों में से जो भी हायर होगा उतनी ही Penalty लगाई जाएगी। अब है आपका section 122 sub section 2, जो कि आपका रिलेटेड है, जो हमने बात की थी मेजर ऑफेंसेस में, ठीक उसी चीज़ से रिलेटेड आपका ये सेक्शन है कि अगर क्या है आप टैक्स पे नहीं करते हो या शॉर्ट पे करते हो, एरसनी refund लेते हो या ITC को अवेल करते हो, तो उस केस में section 122 sub section 2 apply होगा। और जो Penalty है वो भी यहाँ पर सेम है, यानी दोनों ही प्रोविज़न सेम बात को बताते हैं, चाहे वो section 73 एंड 74 हो, चाहे section 122 का सब सेक्शन 2 हो, कि अगर क्या है रीज़न आपका फ्रॉड नहीं था तो उसके केस में टेन परसेंट ऑफ टैक्स या टेन थाउजेंड दोनों में से जो भी हाई है, और अगर फ्रॉड के पर्पज़ से आपने किया था तो उस केस में हंड्रेड परसेंट ऑफ टैक्स या टेन थाउजेंड जो भी हाई है उतनी Penalty लगाई जाएगी। और इसको बोलते हैं नोट या फिर short paying और टेकिंग एरस refund और रॉन्ग ITC, तो उस केस में ये सेक्शन अप्लाई होगा। फिर है आपका section 122 sub section 3, ये आपका रिलेटेड है, ये तीन हम डिस्कस कर चुके हैं। वन टू, वन ट्वेंटी टू का सब सेक्शन 3 आपका रिलेटेड है Penalty prescribed for any other person for any other person किसको छोड़ के, या फिर for any person other than taxable person, या कह लो penalty prescribe for any other any another person, या फिर penalty prescribe for any person other than taxable person. कि taxable पर्सन को छोड़कर, यानी जिसके ऊपर टैक्स लग रहा है उससे अलग जितने भी पर्सन बच गए उनके ऊपर जो Penalty है वो इस सेक्शन के अंदर लगाई जा सकती है। कोई और पर्सन पे क्यों लगेगा कि कोई भी पर्सन जो टैक्स बचा रहा है, अगर कोई और पर्सन किसी भी तरीके से उसकी उस काम में हेल्प करता है, मदद करता है, तो उसके ऊपर भी, चाहे वो एक रजिस्टर्ड taxable पर्सन नहीं है, उसके ऊपर भी Penalty लगाई जा सकती है। और उसके ऊपर जो Penalty लगती है वो अंडर सेक्शन 122 सबसेक्शन 3 लगती है। और जो यहाँ पर Penalty की अमाउंट होती है वो अप टू 25,000 रुपीज़ होती है, यानी एक पर्सन जो रजिस्टर्ड नहीं है उसके ऊपर 25,000 तक की Penalty लगाई जा सकती। कब कब उसके ऊपर Penalty लगेगी? Firstly person aiding in offence, कि अगर क्या है कोई पर्सन जो है ऑफेंस करने में हेल्प कर रहा है दूसरे पर्सन की, उस केस में उसके ऊपर Penalty लग सकती है यहाँ पर। दूसरा, person transporting, removing, depositing goods liable to confiscation, कि जो गुड्स जो है कॉन्फिस्केट होने वाली हैं और एक ऐसा पर्सन है जिसको इस बारे में पता है कि ये पर्टिकुलर गुड कॉन्फिस्केट होने वाली है, फिर भी वो उनको ट्रांसपोर्ट कर रहा है, उनको एक जगह से रिमूव कर रहा है या अपने पास डिपॉजिट करवा रहा है, तो माना जाएगा ऑफेंस किया है उसने। Person supplying services in contravention of provision, in contravention of provisions, कि कोई भी पर्सन क्या कर रहा है, चाहे सप्लाई कर रहा है, चाहे उस सप्लाई को रिसीव कर रहा है, कौन सी सप्लाई को, एक ऐसी सप्लाई को जो कि एक्ट के प्रोविज़न के अगेंस्ट जाकर की जा रही है और उसके पास प्रॉपर रीज़न है ये बिलीव करने के लिए, यानी कि वो जो पर्टिकुलर काम हो रहा है वो एक्ट के अगेंस्ट जाके हो रहा है, यानी या तो वो खुद एक्ट के अगेंस्ट जाकर कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहा है या फिर उसे पता है कि सामने वाला एक्ट के अगेंस्ट जाकर सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, फिर भी वो उन सर्विसेज को ले रहा है, तो माना जाएगा ऑफेंस है। Person failing to appear before the officer, कि एक पर्सन है जिसको ऑफिसर ने बुलाया था किसी भी रीज़न से, कि अगर कोई भी पर्सन, चाहे वो सेंट्रल टैक्स का ऑफिसर है या फिर किसी भी टैक्स का ऑफिसर है, जिसने किसी पर्सन को कहा था कि वो कोई एविडेंस लेके आए, कोई डॉक्यूमेंट लेके आए या फिर खुद सामने आए उसके, और वो पर्सन जो है वो काम नहीं करता है, तो उस केस में ऑफेंस माना जाएगा। यानी किसी और पर्सन पे मान लो केस चल रहा हो और उस पर्सन को बुलाया गया था वहाँ पर उस किसी भी रीज़न से गवाही देने के लिए या किसी भी वजह से वो नहीं आता है तो। और लास्ट है person failing to issue invoice, कि एक पर्सन जो है जिसको क्या करना चाहिए था, इनवॉइस इशू करना चाहिए था, और वो क्या कर रहा है, अपनी वो उस इनवॉइस को इशू नहीं कर रहा, या फिर जो इनवॉइस को एक्ट के अकॉर्डिंग इशू नहीं कर रहा है, यानी जिस अकॉर्डिंग उसे वर्क करना चाहिए था इनवॉइस को इशू करते हुए, बुक ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करते हुए, वो नहीं कर रहा, तो भी माना जाएगा कि चाहे वो रजिस्टर्ड पर्सन नहीं है लेकिन इनवॉइस प्रॉपरली इशू करना उसकी भी ड्यूटी है, अगर वो नहीं कर रहा है इसका मतलब वो ऑफेंस कर रहा है। तो कोई भी पर्सन जो हेल्प करेगा, ये कॉन्फिस्केटेड गुड्स को ट्रांसपोर्ट रिमूव करेगा, या फिर कोई सप्लाई रिसीव करेगा या करेगा ऐसी सप्लाई जो कि क्या है एक्ट के प्रोविज़न के अगेंस्ट जाकर हो रही है, ऑफिसर के बुलाने पर नहीं आएगा, या फिर प्रॉपर प्रोसीजर से इनवॉइस इशू नहीं करेगा, उसके ऊपर जो है one section one twenty two sub section three के अकॉर्डिंग Penalty लग सकती है, जो कि up to rupees twenty five thousand होगी। इसके बाद नेक्स्ट सेक्शन है आपका person sorry penalty for failure to furnish information return under section 150। Section 123 में आपका ये ऑफेंस बताया गया है कि अगर क्या है कोई भी पर्सन जो है अंडर सेक्शन 150 के रिटर्न फाइल करने में, इंफॉर्मेशन को फर्निश करने में फेल हो जाता है, तो उसके ऊपर सेक्शन 123 अप्लाई होगा। तो देखो ये क्या कहते हैं कि बहुत सारी गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ ऐसी होती हैं जिनको क्या करना होता है, अपनी रिटर्न अंडर सेक्शन 150 सबमिट करवानी होती है, जिसमें वो सारी इन्फॉर्मेशन देते हैं जो भी उन्होंने पर्टिकुलर काम किया है। तो कोई भी गवर्नमेंट अथॉरिटी जो कि जिसको जो रिक्वायर थी कि वो within the time under one section fifty अपनी रिटर्न को फाइल करे, और अगर क्या है वो उस टाइम में जो उनको दिया गया था उसमें उस रिटर्न को फाइल नहीं करते हैं, तो माना जाएगा उन्होंने ऑफेंस किया है अंडर वन सेक्शन ट्वेंटी थ्री, और उसके ऊपर Penalty कितनी लगेगी, जिस दिन वो ऑफेंस करेगा, यानी जिस दिन उसका वो सम, जिस डेट तक उसे वो रिटर्न फाइल करनी थी उससे नेक्स्ट डे से हम काउंट करना स्टार्ट कर देंगे, और हंड्रेड रुपीज़ पर डे उसके ऊपर Penalty लगाई जाएगी। यानी जिस टाइम वो फेलियर करेगा तो जब तक वो फेल होता रहेगा, यानी जब तक वो रिटर्न फाइल नहीं करेगा, उस जितने भी दिन होंगे हंड्रेड रुपीज़ पर डे उसके ऊपर Penalty लगाई जाएगी, जो कि एक्सटेंड हो सकती है रुपीज़ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक। यानी जितनी देरी करेगा हर रोज़ के सौ रुपये लगेंगे, बट मैक्सिमम से मैक्सिमम पच्चीस हज़ार तक ये Penalty जा सकती है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारी section one twenty four. Section one twenty four क्या कहता है? Fine for failure to furnish statistics, यानी कोई पर्सन है जिसको क्या करनी थी, statistics देनी थी, यानी कोई डाटा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी सबमिट करवाना। तो अगर क्या है, कोई भी पर्सन क्या है जिसको जो रिक्वायर था कि वो किसी भी तरीके से किसी इंफॉर्मेशन को, किसी रिटर्न को अंडर सेक्शन 151 उसे क्या करवाना है, वो इंफॉर्मेशन सबमिट करवानी है, वो रिटर्न फाइल करनी है, और वो पर्सन क्या है किसी भी रीज़न से क्या हो जाता है, फेल हो जाता है और उसका जो रीज़न है वो सफिशिएंट नहीं है, यानी बिना रीज़नेबल कोज के अगर कोई पर्सन उस इंफॉर्मेशन रिटर्न को सबमिट करने में फ़ेल हो जाता है, जो डाटा उसे प्रोवाइड करना चाहिए था वो वो नहीं करता है, या फिर वो जानबूझ के क्या कर रहा है, उस इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड नहीं कर रहा है, तो उसके ऊपर Penalty लगाई जाएगी अंडर सेक्शन 124। यानी जिसको statistics देनी थी वो statistics नहीं देगा और जो उसके देने का रीज़न है वो सफिशिएंट रीज़न नहीं है, तो उसके ऊपर यहाँ पर Penalty लगेगी, जो कि क्या होगी, वो होगी रुपीज़ मैक्सिमम तो हो सकती है rupees ten thousand in case of first offence, यानी जब पहली बार वो किसी टाइप की गलती करेगा तो उसके ऊपर फ़ाइन लग सकता है up to rupees ten thousand. और अगर क्या है वो इस गलती को दोबारा दोहराता है, यानी दोबारा फिर एक बार ऐसा काम करता है कि वो statistics नहीं दे रहा है, तो उस केस में जितने भी दिन इन्वॉल्व होंगे पर डे उसके ऊपर हंड्रेड रुपीज़ फ़ाइन लगाया जाएगा कि जब तक वो statistics को नहीं देगा उसके ऊपर हंड्रेड रुपीज़ फ़ाइन लगेगा फर्स्ट डे के बाद, और जो मैक्सिमम एक्सटेंड हो सकता है up to rupees twenty five thousand, यानी दस हज़ार रुपये लगेगा जब वो गलती करेगा, और उसके बाद भी अगर वो सबमिट नहीं करता है तो पर डे हंड्रेड रुपीज़ उसके ऊपर चार्ज लगेंगे, जो कि पच्चीस हज़ार तक जा सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा सेक्शन 125, जो कि है General और residual penalty. यानी जो भी ऑफेंस जो है CGST Act या GST Act के रूल्स के अगेंस्ट हुआ है जाकर, और वो रूल्स के लिए कोई सेपरेट Penalty नहीं बताई गई है, यानी जितने भी हमने अभी सेपरेट केसेस पढ़े अगर उनसे अलग कोई ऑफेंस हुआ है जो यहाँ पर कंसीडर नहीं हुआ तो उस केस में वो सेक्शन 125 के अंदर कंसीडर होगा और वहाँ पर जो Penalty होगी वो अप टू रुपीज़ 25,000 हो सकती है। यानी जिन पर्टिकुलर ऑफेंस की हम बात कर चुके हैं उनसे अलग कोई भी ऑफेंस होगा तो सेक्शन 125 के अंदर उसके ऊपर अप टू 25,000 तक का फ़ाइन लगाया जा सकता है। तो हमने कौन कौन सी Penalty पढ़ी? पहले हमने सेक्शन 73 एंड 4 के अंदर पढ़े मेजर ऑफेंसेस, फिर हमने बात की सेक्शन 122 की जिसमें इसका सब सेक्शन फर्स्ट से रिलेटेड था प्रेस्क्राइब ऑफेंसेस से। देन हमने बात की कि अगर आप क्या कर रहे हो, टैक्स को बचा रहे हो, एरर्स में refund ले रहे हो तो उस केस में कितनी Penalty लगेगी। देन हमने बात की कि अगर क्या है कोई और पर्सन जो है हेल्प कर रहा है या किसी भी तरीके से उस पर्सन को सपोर्ट कर रहा है जिसने फ्रॉड किया है तो उसके ऊपर क्या Penalty लगेगी। देन 123 में अगर आपको रिटर्न फाइल करनी थी अंडर सेक्शन 150 वो नहीं भरते हो तो Penalty कितनी लगेगी। देन statistics आपको देनी थी वो नहीं दी है तो Penalty कितनी लगेगी, और कोई भी प्रोविज़न जो यहाँ पर कंसीडर नहीं हुआ है उसके केस में Penalty कितनी लगेगी। तो ये थी हमारी Penalty under GST law. Next video में हम लोग बात करेंगे कि इस Penalty के ऊपर कौन-कौन से प्रिंसिपल्स हैं, डिसिप्लिन्स हैं जो हैं अप्लाई होते हैं। आज के लिए इतना ही। आई होप आपको Penalty समझ में आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.